हेलो एवरीवन, I hope आप लोगों का जो Post Preference पे जो रिसर्च है वो अभी भी जारी होगा और अच्छे से आप रिसर्च कर रहे होंगे, क्योंकि अगर आपको भरना है तो वेल रिसर्च होना चाहिए। सो, आप में से ना बहुत लोगों को मैंने कहा था कि अगर कोई डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। अप्रॉक्स मेरे पास three to four hundred questions आए हैं, मैंने डेढ़ सौ से दो सौ का जवाब दे दिया है। मैं अभी भी मेरे पास अप्रॉक्स डेढ़ सौ मैसेजेस पेंडिंग में है। जब ज़्यादातर क्वेश्चंस आ रहे हैं ना वो ये उनके आ रहे हैं जिनके थोड़े कम मार्क्स हैं, तो वो पूछ रहे हैं कि हमें क्या डालना चाहिए। देखो जिनके कम मार्क्स है, आप देखो होम टाउन तो आप लोगों को मिलना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है। तो अगर फिर भी अगर आपको होम स्टेट ही चाहिए ना तो मैं बोलूंगा कि आप पीए या टीए भरो। अगर किसी के लिए होम स्टेट बहुत ज़्यादा मैटर कर रहा है ना तो वो उल्टा भरो। अगर उससे लग रहा है कि मुझे घर पे ही चाहिए, बाहर मुझे बिल्कुल नहीं जाना है, तो फिर उसको पोस्ट के लिए तो सोचना ही नहीं है। आपको पहले चौबीस सौ डालो, फिर अट्ठाईस सौ डालो, देन बयालीस सौ डालो, फिर छियालीस सौ और फिर अड़तालीस सौ। अगर आपके लिए होम स्टेट बहुत ज़्यादा मैटर करता है। फिर बहुत लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि अगर मतलब मेरे कम नंबर है तो क्या मैं छियालीस सौ ग्रेड पे के लिए भर सकता हूँ? देखो अगर आपको पता है कि आपको अपने स्टेट में नहीं मिल रहा है जॉब, तो आप बिल्कुल ऐसे भरो कि आप टॉपर हो, ठीक है। आप सबसे ऊपर रखो अड़तालीस सौ को या छियालीस सौ को, जो आपको पसंद है, जो जॉब आपको पसंद है आप उसको रखो, फिर बयालीस सौ, फिर अट्ठाईस सौ, ऐसे करके जो आपको जॉब पसंद है ना उस जॉब को ऊपर रखो, रेदर देन अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग रखना, ठीक है। बट अगेन मैं वही कह रहा हूँ कि अगर आपको अपने होम स्टेट में चाहिए, ठीक है, तो होम स्टेट के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा, ठीक है। आप, आप जैसे अगर आप राजस्थान में हो तो राजस्थान वैकेंसी इन सीजीएल 2022 इस तरीके से सर्च करो यूट्यूब पे, बहुत सारे चैनल हैं, आपको डेटाज मिल जाएंगे। ऐसे ही हर स्टेट वाले अपने अपने, ठीक है। अगर आपको बिहार के लिए पता करना है तो सेम करना है, दिल्ली वालों के लिए as compare to other state थोड़ा ईजी है, दिल्ली में वैकेंसी ज़्यादा रहती है, ठीक है, लेकिन दिल्ली के लिए भीड़ भी ज़्यादा है क्योंकि आसपास के सारे बेल्ट के लोग जो है वो वहीं जाते हैं। और एक तो भरना आपको सब है, ठीक है, ए टू जेड हर एक पोस्ट भरना है, ऐसा नहीं कि आप छोड़ दो। अगर आपको जॉब चाहिए, एक मिनिमम जॉब सिक्योर करना है, तो अब मान लो एक जनरल कैटेगरी का लड़का है जिसके दो सौ पचासी नंबर है, अब देखो दो सौ पचास में चांसेस कम है जॉब लगने की, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको भरना नहीं है, फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। जो भी, जो Post Preference फॉर्म है वो आपको पूरा भरना है और बिल्कुल ऐसे ही भरना कि आपके साढ़े तीन सौ नंबर आ रखे हैं, ठीक है, ताकि ये ना हो in future you never know. देखो कोई फाइनल नहीं बता सकता, ठीक है। और होम टाउन के लिए जिनको है, देखो बहुत टफ है। जब आप मुझसे पूछते हो ना कि सर नॉर्थ मिल जाएगा क्या, साउथ मिल जाएगा क्या, देखो बहुत मुश्किल है, कोई नहीं प्रेडिक्ट कर सकता है। तो मैं नहीं चाहूंगा कि आप मेरे बोलने पे वो सेलेक्ट करो, तो बेटर है कि आप खुद से एक बार रिसर्च करो और देखो कि कहाँ पे कितना वैकेंसी है, आसपास के स्टेट का भी देख लो और उसके अकॉर्डिंग उस पर ना आपको थोड़ी मेहनत खुद से करनी पड़ेगी। मेरे पास बहुत ज़्यादा डेटा इस पर है नहीं, मैं बस आपको इसी में ही हेल्प कर सकता हूँ। अगर आपको ये पता करना हो कि इस जॉब का क्या काम है, मैं वो बता सकता हूँ आपको। अगेन बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि Post Preference भरते वक्त सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट किसको देना है, तो मेरे अकॉर्डिंग लोकेशन सबसे ऊपर देना है आपको, ठीक है, लोकेशन ऊपर रखना है, फिर आप पोस्ट को रख सकते हो। लेकिन अगर मान लो आपको अपने घर पे चौबीस सौ ग्रेड पे नहीं चाहिए, आसपास में अड़तालीस सौ या छियालीस सौ मिल रहा है, तो अगर आपको पोस्ट मैटर कर रहा है तो आप पोस्ट के लिए जा सकते हो, अदरवाइज होम स्टेट को आप ऊपर रख सकते हो। तो अगर किसी को होम स्टेट चाहिए तो ऑब्वियसली बात है उसको बैक से जाना पड़ेगा। जो कम लो ग्रेड के जॉब है, लो लेवल है, ठीक है, लाइक चौबीस सौ और अट्ठाईस सौ, उनको आपको ऊपर रखना पड़ेगा, फिर बयालीस सौ और छियालीस सौ, ठीक है। आप ये नहीं पूछ सकते कि छियालीस सौ में मुझे एक्साइज में मुझे दिल्ली मिलेगी नहीं मिलेगी, चांसेस कम है क्योंकि ज़्यादातर लोग जो टॉपर्स होते हैं उनको स्टेट मिल जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको स्टेट प्रेफरेंस फॉर्म भरते वक्त। और एक चीज़, आपके कम नंबर है या ज़्यादा नंबर है, फॉर्म बिल्कुल आप ऐसे भरो जैसे कि आपके फुल मार्क्स आ रखे हैं, मतलब 350 ऊपर है, ठीक है। आप इस तरीके से फॉर्म भर रहे हो कि आपको आपके पसंद का जॉब मिल जाएगा, ठीक है। अगर कंफ्यूजन है कि मुझे कैसे भरना चाहिए, ठीक है, ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों के नंबर कम है। जिनके नंबर ठीक ठाक है यानी कि 290, 200, 300, 310, 320 है, आप होम के लिए ट्राई कर सकते हो। अगेन वो पी ए टी ए वगैरह आप ऊपर रख दो अगर होम स्टेट चाहिए तो, बट अगेन होम स्टेट की वैकेंसी देख लेना, ऐसा ना हो कि आपके स्टेट में वैकेंसी है नहीं, आपने टी ए डाल दिया ऊपर, आपको टी ए मिल तो गया, आप टी ए के लिए फिर आप साउथ जा रहे हो, ठीक है, या फिर किसी और स्टेट में जा रहे हो। तो ये थोड़ा सा रिसर्च करना है और ये खुद करना है, आपके लिए ये रिसर्च कोई नहीं करेगा। अलग अलग चैनल वालों ने अलग अलग डाल रखा है, ठीक है। अपना एक दिन दो, दो दिन दो, ठीक है। I know आप में से बहुत लोग पढ़ रहे होंगे, पढ़ाई डिस्टर्ब होगी, बट ये फ्यूचर का है तो इतना तो आपको मेहनत करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आप मेनली थोड़ा सा रिसर्च करो एक रजिस्टर पे, ठीक है, एम एस वर्ड या एक्सेल पे एक सीट बना के, बेटर रहेगा कि एक कॉपी पेन उठाओ और उस पर करो और देखो कि कहाँ कितनी वैकेंसी है और अपना जितना ज़्यादा दिमाग लगा सकते हो अपना लगाओ और आपको पता चल जाएगा। देखो मुझसे पूछोगे तो मैं अगेन वही बोलूँगा कि लोकेशन को पहले देना है और फिर पोस्ट को देना है, और जो भी डेटा फिल करते हो आप उसके अकॉर्डिंग भर दो। मेरे पास भेज के कोई फायदा नहीं, because कि मैं पूरी तरीके से देख नहीं पाऊंगा। मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं and now it's quietly impossible for me to answer everyone. मेरे पास पाँच सौ छः सौ मैसेजेस आ चुके हैं, मुझे नहीं पता था इतने लोग uh, को इतनी ज़्यादा दिक्कत है, बट अगेन मैं ट्राई कर रहा हूँ जितना ज़्यादा से ज़्यादा मैं आंसर कर सकूँ। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि कल तक मैं सारे आंसर्स दे दूँ, लेकिन मैसेजेस आए जा रहे हैं, रुक नहीं रहे हैं, ठीक है। तो कुछ तो छूटेंगे, ठीक है, कुछ छूटेंगे। जिन्होंने पहले मैसेज भेजा था वो और पीछे हो गए हैं, तो थोड़ी सी दिक्कत है इस चीज़ में, बट I know आप थोड़ा सा समझोगे इस चीज़ को। बाकी आप स्टेट प्रेफरेंस फॉर्म भरो, और मैं मेरे ही नहीं और भी वीडियोस है, बहुत सारे यूट्यूब पे चैनल है, आप उन सबको फॉलो करो और सबको देखो कि क्या वो कह रहे हैं, और फिर अपना एक दिमाग लगाना है। और ध्यान रखना एट the end decision आपका ही है, ठीक है। You are the one जो उसके मजे लेने वाला है या जो सफर करने वाला है, हमारा कुछ नहीं जाएगा या और किसी चैनल का कुछ नहीं जाएगा। तो अच्छे से रिसर्च करो और देखो कि क्या करना है। रिसर्च आप खुद करो, किसी और से ज़्यादा उम्मीद मत लगाओ, ज़्यादा होगा अच्छा होगा आपके लिए, खुद से करो। Thank you so much, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।